Bismillahirrahmanirrahim. Uh, welcome dear students in the class of Computer Science second year. Uh, today we will discuss lecture number 14. सबसे पहले हम देखते हैं previous preview. Previous lectures number 13 के अंदर जो है हमने क्या रीड आउट किया, टर्बो सी के बारे में हमने पढ़ा था। उसके बाद हमने एडवांटेजेस जो थे सी लैंग्वेज के उसके बारे में हमने रीड आउट किया। टुडे एजेंडा हमारा क्या है, आज हमने कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। सबसे पहले हम देखेंगे basic structure of C program क्या होता है। सी का कोई भी प्रोग्राम है उसको लिखने का स्ट्रक्चर क्या है उसको हम आज देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि कोई भी सी का प्रोग्राम है उसको हम क्रिएट कैसे करते हैं, मतलब राइट कैसे करते हैं, सेव कैसे करते हैं, उसके बाद फिर उसको हम लिंक कैसे करवाते हैं, कम उसके बाद हम एग्जीक्यूट कैसे करते हैं। आज हम इस टॉपिक्स को कवर करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं basic structure of C language है क्या। सबसे पहले देखते हैं the format of writing C program is called its structure. वो फॉर्मेट जिसकी बदौलत से हम कोई भी सी का प्रोग्राम लिखते हैं उसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर कहते हैं। The basic structure of C program is very flexible, मतलब जो इसका बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो बहुत पायदार है, बहुत लचकदार है। It increase the power of language, ये क्या करता है, पावर को इंक्रीज कर देता है किसी भी लैंग्वेज को। उसके बाद it consist of the following parts, ये दर्ज ज़ैल पार्ट्स के ऊपर मुश्तमिल होता है। नंबर वन पे हमारे पास क्या है, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव, उसके बाद मेन फंक्शन आता है दूसरे नंबर पे, उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है सी स्टेटमेंट्स क्या होता है जिसको हम प्रोग्राम बॉडी भी कहते हैं। उसके बाद सबसे पहले हमारे पास आता है प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है क्या, इसको हम सबसे पहले देखते हैं। Pre processor directive, pre processor directive is an instruction for the pre processor, मतलब प्री प्रोसेसर को कोई भी हम इंस्ट्रक्शन देते हैं तो वो कौन देता है, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव ही देता है। उसके बाद this instruction are written in the beginning of the program, ये इंस्ट्रक्शन जो होती हैं कोई भी हम प्रोग्राम राइट करते हैं उसके स्टार्ट में हम लिखते हैं। उसके बाद है every pre processor directive start with hash symbol, कोई भी प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हमने क्या करना है, उसको हैश से शुरू करना है। उसके बाद है आफ्टर हैश इंक्लूड और डिफाइंड डायरेक्टिव और यूज, मतलब जब हम हैश यूज़ कर लेते हैं उसके बाद हम क्या करते हैं, इंक्लूड को या डिफाइन को यूटिलाइज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद pre processor directive are also called compiler directive. Pre processor directive को जो है हम कंपाइलर डायरेक्टिव भी कहते हैं, या इसको हम लैब फंक्शन भी कह सकते हैं, या लाइब्रेरी फंक्शन भी कहते हैं। उसके बाद नंबर टू पे हमारे पास आता है मेन फंक्शन क्या है। कहता है every C language program must contain a main function. Her C language का, हर सी का मतलब ये है कि हर लैंग्वेज का अपना एक क्या होता है, मेन फंक्शन होता है। क्योंकि हमने सेकंड ईयर में जस्ट एक ही लैंग्वेज पढ़नी है, वो हमारी सी प्लस प्लस, इसके अलावा और भी लैंग्वेजेस हैं, फोरट्रॉन है, कबोल है, बेसिक है, तो हर लैंग्वेज का अपना अपना क्या होता है, एक मेन फंक्शन होता है। उसके बाद है a program Without main function can not be execute. ऐसा प्रोग्राम जिसके अंदर मेन फंक्शन ही ना हो तो वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा, मतलब उस रन वो नहीं होगा। Instruction of program are written between the curly braces of main function. हिदायत जो होती है वो हम किस में लिखते हैं, क्रूली ब्रैकेट्स के अंदर लिखते हैं। उसके बाद these statements enclosed in main, मतलब इन स्टेटमेंट्स को क्लोज जो है वो हम पैंतीस में बंद कर देते हैं, और called body of main function, जिसको हम क्या कहते हैं, बॉडी ऑफ मेन फंक्शन कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है प्रोग्राम बॉडी क्या होती है। प्रोग्राम बॉडी जिसको हम सी स्टेटमेंट्स भी कहते हैं। कहते हैं every instruction written in C language program is called a C statement. Every statement end with semicolon. Her statements को हमने एंड किससे करना है, सेमी कॉलन से जो है हमने उसको एंड करना है, मतलब कि उसको हमने बंद कर देना है। उसके बाद semicolon is called statement terminator, मतलब सेमी कॉलन को जो है हम टर्मिनेटर भी कहते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, एक फिगर जो है आपके सामने नज़र आ रहा है कि हम सी का प्रोग्राम कैसे राइट करते हैं। सबसे पहले अगर आप देखें तो हमारे पास क्या है, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है, ये लाइन, ये वाली लाइन जैसे हो गए। उसके बाद हमारे पास क्या है, वॉइड मेन, जिसको हम मेन फंक्शन कहते हैं। उसके बाद इसमें क्या है, ये हमारी ब्रैकेट यहाँ से ये स्टार्ट है क्रूली ब्रैकेट्स, और यहाँ पे ये क्रूली ब्रैकेट जो है वो बंद है। और ये अंदर वाला पार्ट जो है जिसको मैं अभी अंडरलाइन कर रहा हूँ, ये क्या है, हमारे पास बॉडी है। तो ये पहली दो लाइनें हमारे पास जो हैं, ये फर्स्ट टू लाइन जो है हमारे पास, ये क्या कहलाती हैं, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव। अभी हमने देखा प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव स्टार्ट किससे है, हैश सिंबल से है। हैश के बाद हम फिर क्या करते हैं, इंक्लूड को यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे पास स्टूडियो डॉट एच है, जिसको हम स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट भी कहते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या है, कोनियो, जिसको हम क्या कहते हैं, कंसोल इनपुट आउटपुट। एच का मतलब क्या होता है कि ये एक हेडर फाइल है। उसके बाद create and edit a C program, कि हम कोई भी प्रोग्राम है उसको एडिट कैसे करते हैं, क्रिएट कैसे कैसे करते हैं। To write a new program और load the T C editor and type the source code of program. कोई भी प्रोग्राम हमने राइट करना है तो सबसे पहले हमने क्या करना है, उसको टर्बो सी में हम राइट करेंगे। मतलब टर्बो सी लास्ट लेक्चर्स में भी हमने पढ़ा था, उस सॉफ्टवेयर को हमने ओपन करना है और उसके अंदर हमने क्या करना है, उस प्रोग्राम्स को राइट करना है। और जो हम प्रोग्राम हाई लेवल लैंग्वेज में लिखते हैं उसको हम सोर्स कोड भी कहते हैं या सोर्स प्रोग्राम भी कहते हैं। उसके बाद है you can also make change during writing new program as well as in the existing C program. मतलब कि ड्यूरिंग प्रोग्राम अगर आप चाहें तो उस प्रोग्राम्स को चेंज भी कर सकते हैं, उसके अंदर आ, कोई चेंजिंग लेके आना चाहते हैं, कोई न्यू लाइन ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप इसके अंदर आसानी के साथ जो है वो ऐड कर सकते हैं।
उसके बाद है therefore the processor of writing, changing और revising a source code is called editing program. Editing का मतलब ही यही है कि प्रोग्राम को राइट करना, राइट करने के बाद उसके अंदर कोई आप रद्दोबदल करना चाहते हैं, कुछ नया ऐड करना चाहते हैं, तो आप आसानी के साथ जो है वो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आता है जब आप प्रोग्राम राइट कर लेते हैं तो नेक्स्ट काम होता है हमारा सेव आ सी प्रोग्राम। ये स्टेप बाय स्टेप है प्रोग्राम को लिखने का। अगर आप सेव ना भी करें तो हमारा काम चल सकता है, लेकिन सेव करने का मतलब ये होता है कि अगर किसी वजह से कोई लाइट चली जाती है या कोई ऐसा इशू आ जाता है, अगर हमारा प्रोग्राम सेव होगा तो हमें दोबारा से वो प्रोग्राम राइट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए वो कहते हैं after writing or editing the source program you should save it on the disk as text file with an extension. उसके बाद हमने क्या करना है, प्रोग्राम को राइट करने के बाद सोर्स प्रोग्राम में जैसे हम राइट करेंगे, सोर्स कोड में जैसे हम राइट करेंगे, नेक्स्ट हमारा काम क्या होगा, उसको हम और उसको हम सेव किसके साथ करेंगे, एक्सटेंशन के साथ सेव करेंगे। उसके बाद this process is called saving the program. ये प्रोसेस क्या कहलाता है, सेविंग द प्रोग्राम. उसके बाद है press F two key to save a program और सिलेक्ट फाइल सेव प्रोग्राम। मतलब इसके दो तरीके हैं कि आपके पास एफ टू शॉर्ट की है जिसको हम फंक्शन भी की भी कहते हैं, उसकी मदद से भी आप क्या कर सकते हैं, प्रोग्राम को स्टोर कर सकते हैं। या दूसरे नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, मेन्यू बार पे जाएं, वहाँ पे फाइल का ऑप्शन है उसको ओपन करें, वहाँ पे सेव का बटन होता है, वहाँ से भी आप प्रोग्राम को सेव जो है आसानी के साथ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है, अब हमने प्रोग्राम राइट भी कर लिया, सेव भी कर लिया, अब हमने कंपाइल करना है। कंपाइल का मतलब ये है कि हमने सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में चेंज करना है या उसके अंदर कोई एरर्स वगैरह है तो उसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, कंपाइलर का इस्तेमाल करते हैं। Compiling C program, compiling is the transformation from source code into machine code. Source code human readable, मतलब जिसको इंसान पढ़ सकता है। मशीन कोड जो मशीन इसको एग्जीक्यूट करेगी, जो मशीन के लिए समझना जो है बहुत आसान हो जाता है। उसके बाद है ऑल्ट प्लस एफ नाइन और select compile key top compiler a program. मतलब कंपाइल करने के लिए हमने क्या करना है, हमारे पास दो तरीका कार है, या तो एक हमारे पास शॉर्ट की है ऑल्ट प्लस एफ नाइन की, उसको हम प्रेस कर लें ताकि हमारा प्रोग्राम जो है वो कंपाइल हो जाए, या दूसरे नंबर पे हम ये कर सकते हैं कि टॉप के ऊपर कंपाइल का बटन होता है उसके ऊपर प्रेस करके हम इसको प्रोग्राम को कंपाइल कर सकते हैं। Compiler will generate error message if the program contain any error. मतलब कंपाइलर ने क्या करना है, गलती देनी है। अगर कोई आप प्रोग्राम के अंदर कोई छोटी सी मिस्टेक करेंगे, अगर आप टर्मिनेटर गलत लगाएंगे किसी भी तरह का, मतलब जैसे pre processor directive hash symbol से स्टार्ट होता है, अगर आपने उसको हैश स्टार्ट नहीं किया, उसको आपने सेमी कॉलन से स्टार्ट कर दिया है, एस्टेरिस्क से स्टार्ट कर दिया है, तो उसने क्या करना है, कंपाइलर ने आपको एरर मैसेज देना है। एरर मैसेज जो है उसको जब तक आप मतलब रिमूव नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है वो आपको एरर देता रहेगा।
उसके बाद हम जो है नेक्स्ट चलते हैं। हमारे पास होता है लिंकिंग आ सी प्रोग्राम क्या होता है। कहते हैं the process of linking a library file with object program is known as linking. मतलब जो हमारा ऑब्जेक्ट प्रोग्राम होता है, जो सोर्स कोड में था उसको हमने ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट किया, उसको लिंक करना लाइब्रेरी फाइल्स के साथ। लाइब्रेरी फाइल्स कौन सी हैं? जैसे हमारे पास प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव में है, स्टूडियो हो गया, कोनियो हो गया, मैथ डॉट एच हो गया, उनके साथ कनेक्ट करना ये लिंक कहलाता है। These file are use to accomplish different task such as input output. मतलब कि कोई भी काम हमने इनपुट कोई लेनी है, कोई हमने आउटपुट देनी है बॉडी के अंदर, तो वो सारी की सारी मालूमात कहाँ से गेट करेगा? प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव से करेगा। A library file must be link with the object file before execution of program. उसके बाद हमारे पास आता है execute a C program. Execute का मतलब क्या होता है? The process of running an executable file is known as executing. मतलब कोई भी प्रोग्राम जो होता है उसको हम जब एग्जीक्यूट करते हैं, उसका रिजल्ट निकालते हैं, उसका आउटपुट निकालते हैं, वो क्या कहलाता है? एग्जीक्यूटिंग कहलाता है। The C plus plus program can be execute after compiling and linking. जब हम कंपाइल कर लेते हैं, लिंक कर लेते हैं, तो नेक्स्ट काम जो होता है वो क्या होता है? उसको एग्जीक्यूट करवाने का होता है। The program must be loaded into memory for executing. Next काम क्या होता है? कोई भी प्रोसेस हमारा होता है उसको हम मेमोरी में क्या करते हैं? लोड करते हैं ताकि वो प्रोग्राम जो है हमारा क्या हो, एग्जीक्यूट हो सके। A program that place an executable file in the memory is known as loader. Loader मतलब कोई भी प्रोग्राम जो एग्जीक्यूट हो जाता है उसको जब हम मेमोरी में लेके आते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? लोडर कहते हैं। So students, it is the end of lecture number 14. Lecture number 14 जो है हमारा यहाँ पे एंड हो जाता है। Lecture नंबर 14 के अंदर हमने यही देखा बेसिक स्ट्रक्चर क्या है सी लैंग्वेज का, उसके टाइप्स हमने देखी, pre processor directive, main function और सी स्टेटमेंट्स जिसको बॉडी ऑफ सी स्टेटमेंट्स भी कहते हैं। उसके बाद हमने देखा कि सी का प्रोग्राम जो है वो राइट कैसे किया जाता है, क्रिएट कैसे किया जाता है, एडिट कैसे किया जाता है, सेव कैसे किया जाता है, उसके बाद कंपाइल कैसे करते हैं, लिंक कैसे करते हैं, उसके बाद एग्जीक्यूट कैसे करते हैं। तो ये टॉपिक आज का हमारा था। I hope कि आप लोगों को इसके बारे में समझ लग गई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में आप लोगों के साथ इंशाल्लाह फिर से मुलाकात होगी। तब के लिए अल्लाह हाफिज़।